दोस्तो यूपी में जुलाई अगस सितंबर का दिभ्यांग पैंसर का पैसा अभी तक खाते में क्यों नहीं डाला गया है क्यों जो है देरी हो रही है जैसा कि 2024 में जुलाई अगस सितंबर का पैंसर का पैसा अभी तक सभी के खाते में ट्रांसपर नहीं हो पाया है और अभी तक PFMS portal पर भी जो है beneficiary बनना इस्टार्ट नहीं हुआ जैसा कि कुछ दिन पहले ही अभी दो दिन तीन दिन पहले ही जो है beneficiary बनाई गई थी लेकिन जो है rejected लिखके आ गया है सभी का pension का पैसा तो कब जो है आपका PFMS portal पर जो है beneficiary बनना इस्टार्ट होगा कब जो है validate होना इस अब हमारे चनल को सब्सक्राइब करके लिजेगा और बेल आइकन घंटी को प्रेस करके आलकर लिजेगा ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिक्षन आपको सब्सक्राइले मिल सेके और सबसे पहले आप पैंसन की बारे में जानकारी पास सकें तो चलब दो सब्सक्राइब को का गतार जो है सभी के खात में अब transfer हो ना इस्टार्ट ho चुका है और विद्धा पंसन का पैसा लगबग लगग सभी के है कि उनका अभी तक बैंक एकाउंट में जो है डीबिटी एन पीसे ही एक्टिव नहीं हो पाया है इसलिए जो है पेंसन आने में देरी हो रही है लगभग लगभग 75 परशन लोग ऐसे हैं कि उनका सब कुछ तो सही है लेकिन उनके पेंसन में जो है इक यवाईसे में कुछ कुछ दिक्कतें आ चुकी है तो इसी कारण जो है पेंसन लगने में देरी हो रही है और आपका पेंसन का पैसा अब फानली कब तक आपके खाते में ट्रांसपर होने वाला है कब तक पीफमस पोर्टल पर जो है बेनिफिसरी बनना स्टार्ट होगा मैं आपको बता दूं कि 10 तरिक तक जो है 10 अक्टूबर तक जो है आपके में एकांड में जो है आपका पैसन का पैसा ट्रांसपर होना स्टार्ट हो जाएगा जैसा कि अक्टूबर मन्त से जो है आपका अक्टूबर में फास्ट बीक से जो है आपके पीफमस पोर्टल पर जो है आपका बेनिफिसर करे के रख लेना आपको सबसे पहले इस चैनल पहीं आपको पेंसिन के बारे में जैनकारी मिलती रहती हैं तो आप इस चैनल को सबस्क्रायब करेके रख Education को प्रेस करके आहल कर लिजिएगा ताकि हर एक वीडियो का standardized आपको सबसे पहले मिल सक और सबसे पहले आप पेंसे लेटेट समधी जानकारी पास सकें तो मिलते हैं एक अन्यवड में नए अप्डेटिक साथ तक लिए जैहिन बंदे मातरम